दोस्तों, आज मैं आपके साथ दो बहुत ही इफेक्टिव घरेलू उपाय शेयर करने वाला हूं, जिसका इस्तेमाल करके आप अपने मन मुताबिक वजन को कम कर सकते हो। यह रेमेडी आपके डाइजेशन को ठीक करेगी, आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाएगी, शरीर में ताकत की कमी नहीं होने देगी, साथ ही स्किन हेल्दी रहेगी और इसके अलावा भी आप बहुत सारी बीमारियों से बचे रहेंगे। यहाँ पर मैं आपको दो रेमेडी बताऊंगा जिसे आप इस गर्मी के मौसम में बड़ी ही आसानी से फॉलो कर सकते हो और अपना बढ़ा हुआ वजन, मोटी कमर, जांघों की चर्बी, हाथ और गले की फैट और निकले पेट को कम कर सकते हो। तो आइए जानते हैं इस पावरफुल उपाय के बारे में। इसके लिए आपको लेने हैं सब्जा के बीज। दोस्तों, इसे कई जगह पर तुकमलंगा, मीठे तुलसी के बीज और sabja seeds के नाम से भी जाना जाता है। यह मोटापा यानी कि शरीर में जमी चर्बी को कम करने के अलावा ये बीज शरीर की गर्मी को कम करने, ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने, कब्ज और सूजन यानी कि स्वेलिंग को दूर करने में भी मदद करते हैं। सब्जा बीज आपके स्किन और बालों के लिए भी बहुत अच्छे माने जाते हैं। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो आपको लंबे समय तक जमा बनाए रखने में हेल्प करते हैं। साथ ही इम्यूनिटी बूस्ट करते हैं, जिससे आप बहुत से रोगों से शरीर को बचा सकते हो। साथ ही इस बीज में अल्फा लिनोलेनिक एसिड पाया जाता है जो बीज में मौजूद ओमेगा थ्री फैटी एसिड से आता है। यह एसिड शरीर में फैट को जलाने वाले मेटाबॉलिक रेट को बढ़ाते हैं, जिससे मोटापा कम करने में हेल्प मिलती है। विटामिन ए, बी कॉम्प्लेक्स के साथ साथ कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम और आयरन से भरपूर sabja seeds ओवरऑल हेल्थ के लिए बेनिफिशियल है, इसलिए इसे सुपर फूड माना जाता है। तो इसके लिए क्या करना है, आपको दो चम्मच इन बीजों को एक गिलास पानी में भिगो देना है। बारह से पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही इसे छोड़ दीजिए। आप देखेंगे कि ये जेल की तरह दिखने लगेगा। इसे आप दो तरह से कंज्यूम कर सकते हैं। इसमें आधा नींबू निचोड़कर शरबत बनाकर पी सकते हैं। ध्यान रखिए कि शरबत बनाने के लिए चीनी का इस्तेमाल यहाँ पर नहीं करना है। आप हनी यानी कि शहद एक स्पून ले सकते हैं। चीनी शरीर को नुकसान करता है, हड्डियों को कमजोर करता है और शरीर में मोटापा भी बढ़ाता है। दूसरे तरीके में आप दही या फिर मट्ठे के साथ ले सकते हैं, यानी कि बटर मिल्क के साथ ले सकते हैं। लस्सी बनाकर या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। आप अगर नमकीन लस्सी यानी कि बटर मिल्क बना रहे हो तो काला नमक या सेंधा नमक का यूज कीजिए। इसमें आपको सफेद नमक का इस्तेमाल नहीं करना है और इसमें आप भुना हुआ जीरा भी आधा चम्मच ऐड कर सकते हैं, यह और भी पावरफुल हो जाएगा। इसका सेवन आपको दोपहर के खाना खाने के आधे घंटे पहले करना है और दिन में दो बार भी इसे लिया जा सकता है। इसे लेने का कोई भी नुकसान नहीं होता क्योंकि इसकी तासीर ठंडी होती है, तो इस गर्मी के मौसम में बेफिक्र होकर आप ले सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं अगले उपाय के बारे में। दोस्तों, इसके लिए आपको करना क्या है, दस नींबू को काट कर इसके बीजों को निकाल दीजिए और इन्हें ग्राइंड कर लेना है। अच्छे से मैश होने दे।
अब आपको क्या करना है, इस पेस्ट को एक बाउल में निकाल लें। आप इसे किसी कांच के बाउल में ढककर फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। यह आपका 10 दिन के लिए तैयार हो जाएगा। बार बार आपको बनाने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर लेंगे हम एक गिलास गुनगुना पानी। इसमें आपको डालनी है इस नींबू पेस्ट का एक चम्मच और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप इसे ऐसे भी पी सकते हैं। अगर आपको स्वाद ज़्यादा खट्टा महसूस हो रहा हो तो आप इसमें एक चम्मच शहद यानी कि हनी डाल के भी पी सकते हैं। और अगर आप शुगर पेशेंट हैं, शरीर में शुगर लेवल बढ़ा हुआ है, तो यहाँ पर शहद का इस्तेमाल नहीं करना है। इसका सेवन आपको सुबह सुबह खाली पेट बासी मुंह करना है, यानी कि बगैर ब्रश किए, बगैर कुल्ला किए, और इस पानी को आपको सिप सिप करके पी जाना है। इससे हमारे मुंह में जो लार होगी वो भी हमारे पेट में जाएगी और वो बहुत ही इफेक्ट करेगी। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें, अगर आपकी बॉडी एसिडिक है, पेट में एसिड ज़्यादा बनता हो, तो यहाँ पर खाली पेट इस रेमेडी को फॉलो नहीं करना है। आप सुबह नाश्ता करने के बाद इस तरह से इस ड्रिंक का सेवन कर सकते हैं। इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। इसे लेने के एक घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। आप एक घंटे के बाद ब्रेकफास्ट ले सकते हो या फिर कुछ खा सकते हो। दोस्तों, गर्मियों में लू से बचना हो या फिर शरीर को एक्टिव रखना हो तो नींबू से अच्छा और कोई चीज़ नहीं हो सकता। गर्म नींबू पानी शरीर में मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है और फैट को तेजी से रिड्यूस करता है, जिससे बढ़ी हुई वजन से छुटकारा मिलता है। नींबू में मौजूद पॉलीफेनॉल्स बढ़ते मोटापे को कंट्रोल करते हैं। शरीर में एक्स्ट्रा फैट के जमने को रोकने के लिए ये पॉलीफेनॉल्स फायदेमंद होते हैं। ये आपकी बॉडी को डिटॉक्स करता है, बॉडी के सारे टॉक्सिन्स बाहर निकल जाते हैं। नींबू में मौजूद विटामिन सी कोलेजन फॉर्मेशन के लिए आवश्यक है। यह आपके शरीर को हाइड्रेट रखता है। इससे आपकी स्किन हेल्दी होती है, स्किन में निखार आता है। स्किन केयर में हाइड्रेशन का बहुत बड़ा रोल होता है। इसके अलावा नींबू में मौजूद विटामिन सी और पोटेशियम इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करता है। खाली पेट नींबू पानी लेने से न्यूट्रिशन का एब्जॉर्प्शन और भी बेहतर ढंग से होता है। आपको नींबू पानी को इस तरह से 21 दिनों तक लगातार फॉलो करना है। अगर आप चाहते हैं कि आपका वजन तेजी से कम हो तो आप पूरे दिन में मीठी चीज़ें खाना बंद कर दीजिए। अपनी लाइफ से चीनी, शक्कर बिल्कुल बाहर कर दीजिए। आपको बिल्कुल भी एक परसेंट भी कंज्यूम नहीं करना है। अगर आपको मीठी चीज़ें खाने का मन हो तो खाना खाने के बाद एक टुकड़ा गुड़ खा लीजिए। एक टुकड़ा गुड़ खाने से आपको कोई नुकसान नहीं होगा और शरीर में फैट भी नहीं बढ़ाएगा, बल्कि गुड़ जो होता है दोस्तों, ये खाने को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। या फिर गुड़ की जगह आप एक खजूर भी खा सकते हो। ध्यान रखिएगा, गर्मी का मौसम है तो यहाँ पर आपको क्वांटिटी बहुत ही कम इस्तेमाल में लाना है। खजूर भी खा रहे हो तो एक या दो खाइए, गुड़ भी खा रहे हो तो एक छोटी सी ढेली खा लें। इसके अलावा ज़्यादा नमक का भी इस्तेमाल नहीं करना है। बाहर का मसालेदार जंक फूड खाना बिल्कुल अवॉइड कीजिए। घर का शुद्ध बना हुआ खाना खाइए और अपने डेली रूटीन में सुबह शाम वर्कआउट जरूर कीजिए। अगर घर पर ही एक्सरसाइज करना चाहते हो तो स्किपिंग कीजिए। स्किपिंग वेट लॉस करने में बहुत ही मदद करता है। या फिर आप सूर्य नमस्कार कर सकते हैं।
योगा एक्सरसाइज जरूर आप अपने लाइफस्टाइल में ऐड कीजिए, इससे आपका वजन बहुत तेजी से रिड्यूस होगा, आपको अपना मनचाहा शरीर मिलेगा, मनचाहा वजन मिलेगा। आशा करता हूं दोस्तों आपको वीडियो ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर कीजिएगा और अब तक आपने Rudra Home Remediess को Subscribe नहीं किया हो तो प्लीज़ दोस्तों Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं इस तरह का वीडियो डालूं आपको मिल जाए। तो अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फिर से हाजिर होता हूं दोस्तों। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, जय हिंद।